मुंबई में नशे में धुत एक लड़की ने सारी सीमाओं को लांग दिया जिहां धेरी के पुलिस स्टेशन में पूरी रात तांडव हुआ दरसल लड़की पहले से ही नशे में धुत थी इसलिए हंगामा करती इस लड़की को पुलिस ने हिरासत में ले लिया था लेकिन प आप तस्वीरों को देख सकते हैं किस तरह से नशे में धुत इस लड़की ने हंगामा कर रही है और आप तस्वीरों में देख सकते हैं नशे में धुत ये लड़की किस तरह से पुलिस से पेश आ रही है बदसलूकी करती इस लड़की को आप अपनी टेलिविजन की स्क्रीनों पर देख सकते हैं और इस खबर पर पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर और शमा हमारे समधाता जुड़ गए हैं शमा ये जाना चाहते हैं कि जैसे कि अभी तस्वीरों में देख रहा है जो ये लड़की नशे में दोत है और पुलिस वालों से बत्तमीजी कर रही है तो क्या भी कुछ बाते सामने आई है क्या पूरा मामला आई है जी हां क्रितिका जी अब बीती रात ये लड़की जो है पुलिस स्टेशन में आके पूरा हंगामा कर दी यह लड़की नशे में पुलिस वालों से भी इसका डर खतम हो गया था पुलिस वालों से भी इसने काफी बद्तमीजी की बद्तमीजी से बात की और इसको किसी चीज का डर नहीं था इसने आई टी सी मराथा पर ही आई टी सी होटल के पास इसने काफी बद्तमीजी की उसके ब अपने आपको संबोदित कर रहे थी पहले तो इस लड़की ने लाल बाग आई टीसी होटल में भी काफी पखेडा खड़ा किया उसके बाद इसने टैक्सी वालों को भी काफी गालिया दी उसके बाद पुलिस टेशन में आकर काफी बवाल किया तो शमा क्या अभी तक पुलिस ने इसे जब बताया जा रहे है कि पुलिस ने इसे हिरासत में लिया था लेकिन पुलिस टेशन में भी इस लड़की ने बत्तमीजी की तो अब क्या कारवाई चल रही है इस लड़की के खिलाफ अभी तो फिलहाल के लिए कारिवाई कुछ सुनने में नहीं आई है लेकिन इतना पता है कि पुलिस की हिरासत में आने के बावजूद इस लड़की ने पुलिस वालों से बत्तमीजी करने के बाद इसको हिरासत में अभी कुछ इसके बारे में पता नहीं चल पाया है फिलाल के लिए पुलिस अभी इसको हिरास्त में लेने की कोशिश कर रही है जी आँ तो चलिए शमा तमाम एहम जानकारी देने के लिए आपका शुक्रिया मुंबई में नशे में धुत एक लड़की ने सारी सीमाओं को लांग दिया और पुलिस स्टेशन में जाकर पूरी रात टांडव किया जी आपको बतादे की दरसल ये लड़की पहले से ही नशे में धुती इसलिए हंगामा करती रही और पुलिस वालों ने इस लड़की को पुल हिरासत में भी लिया लेकिन बावजूद उसके इस लड़की ने जम कर हंगामा किया